डॉक्टर भीमराव अंबेट का पुलिस अकादमी ने शुकरवार को यूपी पुलिस को 218 नई दरोगा दिये पासिंग आउट परेड में इटावा के अंकित यादव को सरवांग सरवोत्तम क्रेडेट का पुरसकार दिया गया डीजी परेशिक्षन सुजान वीर सिंग ने अंकित को तलबार भेट की इस मौके पर पुलिस अकादमी के एडीजी राजीप किशिन सिंग ने सभी को शपत घ्रहन कराई पासिंग आउट परेड संपन होने के बास सभी दरोगा ने एक दूसरे को गले लगा का दरोगा बनने और नई जिम्मेदारी मिलने की बदाई दी इस दोरान पुलिस अकादमी परिसर उस्सा वा उमंग से लवलेज रहा कारेकरम की रूप रेखा बताते हुए एडीजी राजीप किशिन ने कहा कि वज़ 2020 के नागरिक पुलिस बेच का आवंटन शाशन ने पुलिस अकादमी को किय था इसमें से 221 ने अपनी आवंट पुलिस अकादमी में दर्ज कराई एक पिशिक्षू परिक्षा में शामिर होने से वन्चित रहा एक पिशिक्षू परिक्षा पास करने में विफल लहा कुल 218 परिक्षा में सफल लहे एक वश्ची पिशिक्षन के दरमियान पुलिस होता है कंदे पर कुशल वा कुणवत्ता पुड विवेचन की जिम्मेदारी ही नहीं होती बलकि बी आईपी वा समाज की सुरक्षा का भी भार होता है अपने दायत के निर्वा में सब्वेंदन शीलता वा कठोड़ता का समझ सामिश्राण करना होगा समाज के अंतिम व्यक्त में और अंता विश्यों में इनको प्रसिक्षन दिया गया है और यह मुख्य रूप से जो पुलिस विभाग के मृतक आश्रित थे उनके उनका एक तरीके से आज इंडेक्टमेंट हुआ है और उन्होंने एक वर्स का प्रसिक्षन पूरा करके पुलिस विभाग का अंग ब अमाने दशान देश जो भारत सरकार की तरफ से जो मारदर्शक सिध्धांद जारी हुए है जो तरफ देश सरकार ने गाइडलाइंस जारी किया है उनके संबंद में उनको ब्रीफ किया गया है सर ये हमारे लिए बहुत गौरब पूर्ण चण है और मैं आशा करता हूँ कि मैं भविस्त में गरीबों के लिए और जो असाहाय है वंचित अवर्ग है जो पीडित है उसके लिए मैं कुछ भी सेज कर सकूँगा कुछ अच्छा कर सकूँगा से बिलकुल तयार हूं सर इस प्रदेश में आज की पासिंग आउट के बाद 218 सब इस्पेक्टर्स शामिल हुए हैं यह सभी पुलिस परिवार के अंग है क्योंकि यह मिर्थक आश्रित वाले निर्धारित कोटे से यहां पर आये थे उनकी एक साल की पूरे ट्रेनिंग के बाद में यह आज है शामिल ह सामान ने ट्रेनिंग जिसमें डिफेरेंट सेंगराइद्रेंब्स उध्टस शामिल है उनकी आलावा क्योंकि पूरे साल ही इनकी स्वाली इनकी जानव करोना हमारी का प्रुकौप रहा तो केंदर सरकार और प्रदेश सरकार के गाईड ल eigenlijk हैं जो प्रोटोकॉल से इनको ए झाल थाज़ कर दो सुलाने हैं